बादिक भाद फिर से आप सभी कसवागत और आब बात करते है ओम माथुर की जिनको ज़ार्खन विधान सभा चुनाओं का प्रभारी बनाया क्या है माथुर 2001 से अब तक आट से ज्यादा राज्यों में प्रभारी के तौर पर काम कर चुके हैं और अब ओम माथूर को जारखंड के जिम्मेदारी दी गई है माथूर का मानना है कि जारखंड में बीजेपी की आप रत्याशित जीत होगे ओम माथूर से खास बादचीत की हमारे सही होगी अधितिनागर ने चुनावी राजनीती के जादूगर जिनोंने गुजरात उत्तरप्रदेश महराष्ट के रास्ते भारते जन्ता पार्टी को केंद्र में और जो राज्यों में सत्ता काबिच कराई वही ओम माथूर उनको एक पड़ी जिम्मेदारी अब दी है आपको ट्रबल शूटर की तरह हमेशा देखा जाता है और यह भी कहा जाता है कि अगर आप कोई काम हाथ में लेते हैं तो उसको अंजाम तक पहुंचाते हैं और अब अगला काम अगली जिम्मेदारी आपको ज नहीं जुम्मेवारी मिली है प्राणम में जब एक में मद्यपरदेश बेजा गया तो उस समय भी वहाँ दस साल से हम सासन में नहीं थे और दीविजय सिंग जी सीम थे मुख्य रूप से जब व्यक्ति जब जाता है काम के लिए तो पूरे लगन से काम में जुग जारता है और कार्यकरताओं को चिंता करके अगर उनको अग्रेश्यू बना देता चुनाव लड़ने के परती तो सारी कटनाय सुते दूर होती जाती है लेकिन वर्तमान में जो ह हिंदुस्तान है और पिछले छे वर्सों के जो हमारा नरेंदर मोदी जी का जो विकास का एजेंडा गाहों तक पहुंचा है मैं यह कह सकता हूं कि 130 करोड में से 80-90 करोड लोगों को सीधा सीधा मोदी जी की कुष्ण किसी योजना से लाब पहुंचा है और फिर इसके साथ साथ ये कलपना कोई पहली नहीं है 14 के चुनाव के पहले ही 13 में मोदी जी अपनी रेलियों में कहते थे हिंदुस्तान का समान रूप से विकास नहीं हुआ पूरा पुरवांचल विकास की द्रश्टी से पिछड गया तो निश्चित रूप से जहारकन भी पुरवांचल मे पूरा करें तीन सिस्टम का सौंजे से बिठाना है और वर्सों से काम करता हैं लगबगर तालिस वर्स होगे सहुखनता का काम करते करते तो मैं चुनोती तो हर शीज को मानता हम अर काम को मानता हूं लेकिन केंद्रिय नेतर तो ने मुरे भरोशा किया है एक नया और प्रदेश दिया है लगवाग यह मुरे काल से आठवा प्रदेश हो जाएगा बड़ा प्रदेश इस पर वैसे बीच-पीच में बहुत की जगे गया हूं करनाटगा में भी एक महीना लगा गाया कोस्टल बेल्ट में लेकिन वह परभारी के नादे लेकिन एक नया आठवा प्रदेश मेरे जुम्में होगा और इस समय जो और फिर अभी चाजी चाजी जो 370 की जो आहां लोगों के मन में था उसको मोदी जी ने और ग्रह मंत्री जी नहीं हिम्मत करके जो निने किया है और पूरे दुनिया में देश में आम कार्यकरता की भावना कहां 1951 से जहां वलिदान हुए मुकर जी वो कश्मीर मारा और मन दुखता था जब परदान मंत्री जाते थे कश्मीर एक तरब तिरंगा रहा था एक तरब दूसा जंड़ा भ जादे शीट लाएंगे आप लोग कोई नहीं मान देते लेकिन निश्चित रूप से ऐसा ही परिणाम इन आने वाले तीनों चारों प्रदेशों के चुनाम में भी और जहारखंड में तो निश्चित रूप से आए गया है अभी तक का जो भी परफॉर्मेंस हमने देखा है उससे हम इमान सकते हैं कि अगर ओम मातुर वहां जा रहे हैं तो एतिहासिक विजय जरूर होगी और जिस तरीके से अभी तक उत्तर प्रदेश, महराष्ट, गुजरात के कारे करताओं की भीड ओम मातुर साब के घर पे ल करने लगेगी कैमरा परसन मुकेश के साथ अधितीनागर फर्स्ट इंडिया देली